वेल्कम टू भाई की बढ़ाई सस्क्राइबर और जिन्होंने नहीं किया वो कर दो और मेरे चीतों कैसे हो शिकार वगेरा पर भी जाते हो या घर पड़े पड़े ही ठूसे जा रहे हो भाई आज हम आठवी कक्षा का सबसे इजी चैप्टर करने वाले हैं जिसका नाम है Direct and Inverse Proportion चलो यार स्टाट करते हैं Direct Portion से एक मस्ट एक्जाम्पल से समझाता हूँ भाई जब मैम पिटाई करती हैं तो कैसे करती हैं एक क्ष्शं गलत तो दो डंडे दो क्ष्शं गलत तो चार डंडे तीन क्ष्शं गलत तो च्छे डंडे चार कुश्चन गलत तो आठ डंडे और पांच हो जाएं तो दस डंडे भाई देखा जैसे जैसे कुश्चन गलत होते जा रहे हैं वैसे वैसे डंडे भी बढ़े जा रहे हैं है ना यही है भाई डैरेक्ट प्रपोर्शन अगर कोई एक चीज बढ़ रही है तो दूसरी चीज भी बढ़ जाती है जनरली हम इन टर्म्स को एक्स और वाई मान लेते हैं जब एक्स इंक्रीज होगा तो वाई भी इंक्रीज हो जाता है और जब एक्स डिक्रीज होता है तब वाई भी कम हो जाएगा यहारो डिरेक्ट प्रपोर्शन में X औ Y की रेशू हमेशा सेम होती है throughout the data यानि X1 upon Y1 equals to X2 upon Y2 equals to X3 upon Y3 equals to X4 upon Y4 equals to X5 upon Y5 ब्ला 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 इकोलस तो K यहां K constant है भाई देखो हमारा example ही लेलो यहाँ पर x1 is equal to 1 wrong question है और y1 is equal to 2 डंडे है तो x1 upon y1 equal to 1 upon 2 आ जाएगा चलो अब x2 और y2 की रेशो देखते हैं x2 है 2 wrong question और y2 4 डंडे हैं तो x2 upon y2 होगा 2 upon 4 जो की simplify करके 1 upon 2 आ जाएगा ऐसी x3 upon y3 देखते हैं यह होगा 3 upon 6 और यह भी देखो simplify हो के 1 upon 2 आ गया यहाँ हमेशा रेशो सेम ही आ रही है तो हमारा constant के हो जाएगा 1 upon 2 भायो जब भी कोई question आएगा तो पहले यह पता लगा लेना कि चीजे दोनों side बढ़ रही हैं या नहीं और यह काम common sense से होगा जो कि तुम में कूट कूट कर भरी है फिर एक को x और एक को y मान के रेशो चेक कर लेना अच्छा एक चीज और यारो तुमारा भाई अब unacademy पर आ गया है वहाँ पर तुम मुझसे live बढ़ सकते हो मुझसे बाते भी कर सकते हो और अपने सारे doubt solve करवा सकते हो है ना must धमाकेदार चीज और ये सब है भाई फ्री में कुछ नहीं करना आप डाउनलोड कर लो साइन अप करते हुए एक कोड डाल देना BKP10 और फिर तुम मेरी live फ्री क्लासेज अटेंड कर सकोगे तो यारो जल्दी से अब मुझे unacademy पर फॉलो कर लो लिंक इन डिस्क्रिप्शन अरे हाँ unacademy पर हर संडे compact scholarship टेस्ट भी होता है तो उसे भी जरूर देना हो चलो अब एक प्यारा सा question करते हैं यारो इस table में data direct proportion में है और हमें इन blank spaces को भरना है हमें पता है भाई x1 upon y1 equals to x2 upon y2 equals to x3 upon y3 equals to blah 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 equals to k होता है तो चलो यार पहले k निकालते हैं तो यहाँ पर x1 क्या है 5 है y1 क्या है 15 है और जैसा कि हमें पता है x1 upon y1 होता है k के बराबर तो अब हम यहाँ पर x1 और y1 की value डाल देंगे और हमें मिलेगा 5 upon 15 जो की simplify करके 1 upon 3 आजाएगा तो भायो अपना constant k होगा 1 upon 3 चलो अब y2 निकालना है तो हमें पता है x2 upon y2 equals to k होता है x2 given है 10 k हमने निकाली लिया 1 upon 3 है तो अब इनकी values put करेंगे और अपने पास आजाएगा 10 upon y2 equals to 1 upon 3 अब जल्दी से cross multiply कर दो 10 into 3 equals to y2 यानी y2 equals to 30 भायो इसे हम एक और तरीके से कर सकते थे हमें पता है x1 upon y1 equals to x2 upon y2 होता है और हमें given है x1 है 5 y1 है 15 और x2 है 10 तो इनकी values put कर देंगे 5 upon 15 equals to 10 upon y2 अब cross multiply कर दो 5 into y2 equals to 15 into 10 y2 होगा 150 upon 5 जो की होता है 30 देखा आगया न y2 30 के बराबर सेमी answer आएगा किसी भी method से नकाल लो बस अपना formula याद रखना x1 upon y1 equals to x2 upon y2 equals to x3 upon y3 equals to blah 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 equals to k देखो इसी चीज़ को use करके हम अब x3 भी नकाल सकते हैं x3 upon y3 equals to k यहाँ पर y3 और k की value डाल दो क्या होगा x3 upon 45 equals to 1 upon 3 यह हो जाएगा x3 equals to 45 upon 3 जो की होता है 15 देखा किता simple था आगया हमारा x3 15 और सेम यही चीज़ यूज़ करके हम x4 और x5 भी नकाल लेंगे अरे यह देखो आगया हमारा answer x4 equals to 20 और x5 equals to 30 समझ गये ना direct proportion का funda भाई लोग वैसे जतना time पड़ोगे उतने ही जादा number आएगे exam में यह भी एक direct proportion का अच्छा example है तो जाओ must questions की practice करो और मिलते हैं अगले एपिसओड में लाई चारी में कर्की खाभी में कि युदे करी सुदा करीई में एकर करें हैं